Welcome all the finance enthusiast. अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो ज़रूर आप फाइनेंस की दुनिया में डीप डाइव करना चाहते हैं, आप समझना चाहते हैं फाइनेंस के छोटे-छोटे लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पहलुओं के बारे में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Debt to GDP Ratio के बारे में। एक्चुअली में कल हम लोग CFA level 1 की एक सेशन ले रहे थे, उस सेशन के अंदर मैं डिस्कस कर रहा था Debt to GDP Ratio। तो मैंने जब स्टूडेंट्स के साथ Debt to GDP Ratio discuss किया तो मुझे लगा कि मुझे आप लोगों के साथ भी, सभी फाइनेंस enthusiast के साथ भी Debt to GDP Ratio के बारे में डिस्कशन करना चाहिए। ये तो बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा क्योंकि ये CFA की पढ़ाई है, लेकिन आइए बेसिक और ब्रीफ मैनर में मैं ये डिस्कस करता हूँ कि Debt to GDP Ratio क्या होता है, क्यों आपको पता होना चाहिए, क्यों जनरल पब्लिक को, सभी फाइनेंस enthusiast को इसके बारे में पता होना चाहिए। देखिए, आप किसी भी कंट्री के बारे में जब अच्छा या बुरा जानना चाहते हैं कि वो कंट्री कैसा परफॉर्म कर रही है, किस तरीके से कंपनी चलाई जा रही है, कंट्री चलाई जा रही है, तो आप एक रेशियो कैलकुलेट करते हैं which is called debt upon GDP। पहले ना इसके बेसिक को समझते हैं। डेट का मतलब क्या हुआ? देनदारी, यानी आपने लोगों का कितना पैसा देना है, what you owe to others, what you owe to others, यानी आपने कितना पैसा औरों को पे करना है, राइट। और जीडीपी का मतलब होता है कि किसी कंट्री में एक साल के ड्यूरेशन में कितने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होते हैं। यानी आपके देश में एक तरीके से मैं ये कहूँ कि आपके देश की इनकम कितनी है, ये इस बात को नापता है क्योंकि आपके देश में कितने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं, उनकी मनी वैल्यू होती है ये जीडीपी। यानी आपके देश में कितने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं और आपके देश के ऊपर कितना कर्जा है। एक एग्जाम्पल लेते हैं किसी एक आम इंसान के हेल्प से। मान लेते हैं कि मैं अपना एग्जाम्पल लेता हूं, मानो मेरी इनकम है 100 रुपये और मेरे ऊपर कर्जा है 20 रुपये का। तो आप कहेंगे कि ठीक है, सॉल्वेंट व्यक्ति है, अगर एक साल में 100 रुपये कमाता है और टोटल कर्जा ही 20 रुपये है तो कभी भी लगभग 2 महीने की कमाई में से, डेढ़ दो महीने की कमाई में से अपना कर्जा चुका सकता है। ब्याज के साथ भी अगर चुकाएगा तो 2 महीने में अपना कर्जा चुका सकता है। तो ऐसे बंदे को आप कहीं ना कहीं सॉल्वेंट मानेंगे। लेकिन वहीं अगर मैं आपको ये कहूँ कि कोई एक व्यक्ति है जिसकी इनकम है 100 रुपये, लेकिन मानो कि उनके ऊपर कर्जा है 140 रुपये का, तो आप कहेंगे सर ये तो थोड़ा थोड़ा आप ये मान के चलो कि पंगे में चल रहा है। क्यों? क्योंकि अगर ये अपनी पूरे एक साल की कमाई, पूरे देश की एक साल की कमाई, अगर मैं देश के हिसाब से बोलूं तो पूरे देश की एक साल की कमाई अगर पूरी की पूरी भी लोन चुका दोगे तब भी नहीं चुका सकते, तब भी 1.5 साल लग जाएगा इस लोन को चुकाने में। और 1.5 साल तक आपकी पब्लिक क्या खाएगी पिएगी, पूरे देश की पॉपुलेशन क्या खाएगी पिएगी। उसी तरीके से अगर ये व्यक्ति अपना लोन चुकाना चाहे, एक साल की कमाई या 1.5 साल की कमाई में अगर लोन चुकाएगा विद इंटरेस्ट, तो वो खाएगा कैसे, जिएगा कैसे 1.5 साल तक? तो ये मुश्किल में चल रहा है, आपको इसकी सॉल्वेंसी पे थोड़ा सा डाउट होने लगेगा। इसीलिए देश की अलग अलग कंट्रीज़ की Debt to GDP Ratio देखी जाती है। लेकिन आपको एक बड़ी हैरान कर देने वाली बात मैं आपको बताने वाला हूँ।
जिन देशों से आपको बहुत आशा है कि वो डेवलप्ड नेशंस हैं, अमीर देश हैं, आप देखेंगे कहीं ना कहीं उनकी Debt to GDP Ratio बहुत हाई है, यानी उन्होंने दुनिया से बहुत पैसा ले रखा है। यानी उन सरकारों का जो डेवलप्ड नेशन की कुछ सरकारें हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जे हैं। आइए देखते हैं, इसे स्टडी करते हैं। ये आपका वर्ल्ड मैप है। ये मैप थोड़ा डिस्टॉर्टेड होता है, तो इस मैप को सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पसेस के लिए आप यूज़ करें। मैंने भी इंटरनेट पे एक वेबसाइट से ही लिया है, मैंने नहीं बनाया है, ना मैंने डिज़ाइन किया है। देखिए, अगर आप ये देखेंगे कि वो देश जिनके पास सौ से ज़्यादा, लगभग 150 परसेंट तक की डेट है, 150 परसेंट तक की डेट है, उन देशों की कैटेगरी में आपके पास यूएसए आता है। जो 100 से ज़्यादा और 150 से कम वाली कंट्रीज़ हैं उनमें यूएसए आता है। यानी यूएसए के पास अगर आप देखें अपनी जीडीपी का 100 परसेंट से भी ज़्यादा डेट है। वहीं पे कुछ ऐसे भी देश हैं जापान जैसे जिनके पास 250 परसेंट मतलब 200 से भी ज़्यादा परसेंटेज ऑफ डेट है। वहीं अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया ऑलमोस्ट 50 टू 100 की कैटेगरी वाली बीच में आता है, यानी 50 परसेंट से ज़्यादा और 100 परसेंट से कम। तो जब मैं बोलता हूँ 50 परसेंट से ज़्यादा तो किसका 50 परसेंट? जीडीपी के 50 परसेंट से ज़्यादा का डेट है। वैसे वो उतना भयंकर नहीं है। आइए एक बार लिस्ट देखते हैं। ये एक वेबसाइट है वर्ल्ड इकोनॉमिक्स डॉट कॉम, इससे मैंने डेटा लिया है। एज पर द डेटा जो इन्होंने शो किया है, जापान के पास लगभग 232 परसेंट की डेट है। आप सोच के देखिए, यानी जितना जापान एक साल में अपनी जीडीपी जनरेट करता है, अपने सारे लोग मिलकर गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करते हैं, उससे 232 परसेंट का लोन है। यानी लगभग दो ढाई साल तक की सारी कमाई अगर लोन में चुकाएं तब जाके लोन चुका सकते हैं। और ढाई साल की कमाई देंगे कैसे? लोगों को जिंदा नहीं रहना, उन्हें खर्चा नहीं करना, उनको पैसा नहीं चाहिए क्या? अब देखिए ये किस कैटेगरी में है, जहां ग्रीस और सूडान जैसे कंट्रीज में। वहीं अगर हम यूएसए की बात करें तो यूएसए के पास 115 percent, one one five percent of the GDP is the debt. But क्योंकि देखो, अब ना आपको एक बात को और सोचना है, आप सीधा नेगेटिव व्यू ना बना लें कि अगर किसी कंट्री के पास डेट ज़्यादा है जीडीपी की तो वो बहुत बेकार कंट्री है, ऐसा नहीं है। अगर उन्होंने डेट ली है और डेट को डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ में लगाया है, कैपिटल प्रोजेक्ट्स में लगाया है, जहाँ पे कि मशीन्स डेवलपमेंट कर रहे हैं, और वो पैसा फ्यूचर में जनरेट करेगा फर्दर जीडीपी, तब तो मुझे लगता है कि ये एक अच्छा मूव है। बट हाँ, अगर हम रिवर्स बात करें, अगर एक ऐसा देश है जिसने डेट उठाई है, सोचो कि अपने पुराने लोन चुकाने के लिए, तो उसकी जीडीपी नहीं बढ़ेगी लेकिन उसकी सिर्फ डेट बढ़ेगी, तो ऐसे देश के लिए मुश्किल है। ऐसे देश का फ्यूचर मुश्किल में है, सॉल्वेंसी मुश्किल में है, देश डूब सकता है, देश कंगाल हो सकता है, फिर वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ वगैरह को मदद करनी पड़ेगी उनकी। वहीं पर अगर हम देखें इंडिया के बारे में, इन्होंने क्या कहा है वर्ल्ड इकोनॉमिक्स डॉट कॉम ने, तो इंडिया के बारे में इन्होंने बताया है कि 52.6 percent as per their data India के पास डेट परसेंटेज ऑफ जीडीपी अगर हम देखते हैं तो है। और वहीं पर मैं आपको एक बड़ी चौंकाने वाली बात बताऊंगा, एक बहुत बड़ा देश जिसका नाम आप जानते हैं रशिया है, अगर आप उनके बारे में देखें तो सिर्फ 15 परसेंट के आसपास की उनकी अब डेट है जीडीपी के कंपैरिजन में। अब आप कुछ भी बोलें कि वॉर की वजह से रशिया के पास डेट आ नहीं रही है या उसे डेट चाहिए ही नहीं, वैसे अगर आप पास्ट भी देखेंगे तो रशिया के पास डेट बहुत कम रही है हमेशा, यानी ये नेचुरली रिच कंट्रीज़ में से एक है जिनके पास बहुत सारी नेचुरल रिसोर्सेज हैं। तो इस पूरे डिस्कशन से आपको काफ़ी सारी इंसाइट्स मिली Debt to GDP Ratio के बारे में, दुनिया की अलग अलग कंट्रीज़ के बारे में जिनकी बहुत हाई डेट टू इक्विटी है, Debt to GDP Ratio है डेवलप होते हुए भी। कई ऐसे देशों के बारे में पता लगा जिनके पास बहुत ही कम Debt to GDP Ratio है, यानी वो बड़े स्टेबल कंट्रीज़ हैं, वो और के किसी के पैसे पे डिपेंडेंट नहीं है। So I hope you like these sessions. अगर आपको ऐसे सेशन पसंद आते हैं, आप ऐसे और सेशन फाइनेंशियल अवेयरनेस के, फाइनेंशियल नॉलेज के समझना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। आगे जाने से पहले मैं बताना चाहूँगा, हमारी CFA की क्लासेस learn nine one dot com पे अवेलेबल हैं, आप ज़रूर विजिट करें हमारी website. Take care, all the best.